नमस्कार दोस्तों हमारे एक और वीडियो में आपका सोगत दोस्तों आज हम आपको आरपीसी एलडीसी कलर के लिए इंगलिस के पिछे के वनवर्ड का पार्ट दो करवाएंगे दोस्तों इस पे ध्यान देना पहला कुश्चन है एक पार्ट पहले मनें पहले करवाय था उसमें 20 तक कुश्चन थे इससे आगे यह है पहला है टुगेट ओफोटन सम्थिंग कुछ प्राप्त करना वो क्या कहलाता दोस्तों अटेन कहलाता है अगला है हाथ से लेकी हुई किताब में वो क्या कहलाती है ए मैनुस्क्रिप्ट हाथ से लेकी हुई याद रखना दोस्तों इसे अगला है लाइफ स्टोरी ओफ ए मैन रिटन बाई हिमसेल्फ एक जीवन कथा जो किसी व्यक्ति द्वारा स्विम के द्वारा ही अपनी जीवन कथा लि और यहां पर दोस्तों दोस्तों हम यह कुश्चन है यह पिछे के सालों में कभी ना कभी आए हुए हैं किसी ना किसी एक्जामेट तो बहुत इंपोर्ट है इनको याद रखना यह आपके बहुत काम आएंगे इसे अगला है एक बड़ा ब्यूर्यल ग्राउंड एक बड़ को जलायए अब दफनाया जाता है तो एक रिखार्ष ग्राउंड क्या कहला आपधा है सिमेट्री कहलाता है этिमेट्री यहाद रखना इसे अगला है एक को वरकर इन ऐन ओफिसोर इंस्टिटुशन क्या कहलता है किसी वेक्ति के सा committed कख करने वाला किसी система क्लीग कहलाता है कली दोस्तों याद रखना अगला है वन हुबस मोटीव मेरली टू गेट मनी जिसका मोटीव क्या होता है दोस्तो धन प्राप्त करना मुँजनर को जोरत के समानों लगता है देखने में क्या कह लएता है डीम्रीम्राइट या बॉल सकते उसको इसे अगला है टू सप्लाई लेंड वीदवाटर भाइ आहटिफिश जालमेंज कृत्रिम तरीके से पानी और जो वो क्रेंटिम तरीके से पानी दे ना किसको धर्ती को वह इर्रिगेट सिसाइज इसको बोलते हैं वो कहलाता है दोस्तों एलार्ज 26 वाओगा 27 28 28 30 30 वा दोस्तों इनको याद रखना आप जूम के इनको स्टोप करके जूम करके स्क्रीन सोट लेके कैसे इनको याद कर सकते हो आप लिक भी सकते हो वीडियो को र लिखा हुआ होता है क्या कहलता है दोस्तों क्रिप्टो ग्राम क्रिप्टो ग्राम दोस्तों एल्डी सी आप सी एल्डी सी किलर के मैं मैं में पूरा सेलेबस करवाऊंगों और इन से बार पिछ नहीं जाएगा बस आप इनको याद रखना 32 है बाग इन इसलो रिलेक्स अबे में चलना क्या करता है दोस्तों सोंटर कहलता है सोंटर अगला है one who copies from other writers एक राइटर होता है वो दूसरे writers की copy करता है उसको plagiarist कहते हैं बड़े-बड़े जो राइटर होते हैं इनकी जो कृतियों की जो चोरी हो जाती है वो plagiarist वो चोर कहलाता है वो plagiarist जो बोलते हैं इसको आप लिखके आद कर लेना इससे अगला है इससवा मिलेटियों रेसेमर्स इंटर एँटिंग और ऐनेवन एक बहुतितर व्रता के साथ समानता किसी वक्तिया किसी चीज के साथ क्या कहलती है cinnamon की जो ऑन गेवा है वह है किसी व्यक्ति को डाटना या रिब्योक करना क्या कला दोस्तों चीड क्या पाव लगता है चीड, C-H-I-D-E, लिख-लिख के याद कर लें आप, बीज मैंने कल करवाई थे, बीज ये हो जाएंगे आज, और और भी पार्ट इसके आएंगे, याद रखना, A Hetero Woman, Misogynist, A Hetero Woman, मतलब एक ऐसा वेक्ती जिसको लड़कियां पसंद ना हो, जो लड़कियों से नफरत करता है, वो Misogynist, कहलाता है दोस्तों, इस एकला है, Easy to shape in any desired form, एक ऐसा मेटल, ऐसी धातू का वहेगुन, किसी पदार्थ का वहेगुन, जिसके द्वारा उसको बहुत ही आसानी से किसी दूसरी form में ढाला जा सके, वो क्या कहलता है, Malleable कहलता है, यह गुण होता है Malleability, उसी से Malleable बनाएं दोस्तों, इस अगला है, Amount of Money demanded by Kidnappers, जब कोई Kidnapp कर लेता है किसी वक्ती को, तो उसके घरवालों से जो धन मांगा जाता है, नहीं, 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 यह जादत हो गया दोस्तों, इसको Ransom बोलते है, Ransom, यह Patrimony की जगया, 38 चो कुष्चन है, इसमें Ransom कर लेना दोस्तों, R-A-N-S-O-N, Ransom, Ransom होता है दोस्तों, यह अगला है, Property Inhited from Once Father or Ancestors, किसी वक्ती के पिता या जो उसके पूर्वज हैं, उनके द्वारा उसको जो जमीन दी हुई होती है, आती है, वो Patrimony का लाती दोस्तों, पैटरी मोनी का लाती, दोस्तों याद रखना, दोस्तों यह 20 कल हो गए थे, 49 आज हो गए, इनको याद करना, वीडियो अच्छे लिए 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 लाइट कमेंट, सेर जरूर करना,